Subscribe GS Gyan Tube channel and click on bell icon to get every latest new updates. General English के fill in the blanks की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज के वीडियो में हम पार्ट 2 को डिस्कस करेंगे। अ, इसमें हम एग्जाम्पल्स के माध्यम से इसके कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं, अ, ताकि एग्जाम्स में, अ, इस तरह के क्वेश्चन जब आएँ तो आप आसानी से कर ले जाएँ। तो, अ, इसके पहले हमने फर्स्ट वीडियो बना दिया है, यदि आपने नहीं देखा है तो उसको, अ, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। आज हम पार्ट 2 डिस्कस करेंगे, तो चलिए हम डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। <clears throat> पहला क्वेश्चन है अ, ऑफ वुल्फ्स। तो यहाँ पर देखिए, अ, जो वुल्फ है उसके ग्रुप को क्या कहते हैं ये देखना है। तो यहाँ पर पैक होगा, ऐसे वर्ड आते हैं अ बंच ऑफ फ्लावर, इस तरह का, हीप ऑफ सैंड, इस तरह के जो वर्ड आते हैं किसी, अ, पर्टिकुलर चीज़ों के लिए पर्टिकुलर वर्ड यूज़ किया जाता है तो उसको आपको याद करना होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका आंसर हो जाएगा आपका पैक। अगला है, यहाँ देख सकते हैं सैंड। सैंड के लिए कौन सा you-, वर्ड यूज़ करते हैं? यहाँ जंबल तो होगा नहीं, आ, लीक तो होगा नहीं, तो अ हीप, हीप मतलब होता है, आ, जो ढेर होता है। अ हीप ऑफ सैंड मतलब होता है बालू का ढेर। तो यहाँ पर ऐसे वर्ड को, अ, समझने के लिए इसके वर्ड मीनिंग को आपको जानना होगा। तो यहाँ ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला देखिए a dash of flower. Flower के लिए कौन सा वर्ड यूज़ कर सकते हैं, जो ग्रुप ऑफ फ्लावर होता है उसके लिए क्या यूज़ करते हैं ये जानना जरूरी होता है। तो यहाँ पर अ बंच ऑफ फ्लावर हो जाएगा। <clears throat> यहाँ पर बेल नहीं यूज़ करेंगे, बजट नहीं यूज़ करेंगे, बल्कि बंच यूज़ किया जाता है फ्लावर के लिए। जब कभी फ्लावर का ग्रुप होता है, ढेर सारे फ्लावर होते हैं, आ, तो उसको बंच ऑफ फ्लावर कहा जाता है। अगला देखते हैं ही विल गो। अब देखिए, आ, जब कोई, उम, जैसा ही है तो ही के साथ हिमसेल्फ लगता है, हर, अ, सी है तो हर सेल्फ लगता है। अपने के लिए जो वर्ड यूज़ किए जाते हैं वहाँ पर ये भी ध्यान रखना होता है। तो दे आता है तो देयर हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए ही लिखा हुआ है, ही विल गो, हिमसेल्फ हो जाएगा, अपने आप हो गया। तो यहाँ पर ये चीज़ें ध्यान रखना होता है, इसका जो सब्जेक्ट है उसी के अकॉर्डिंग जो है, अ, उसका अपने के लिए वर्ड यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर दिए गए ऑप्शन में पहला ऑप्शन हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन काफ़ी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। अगला है the horse fell and hurt, dash dash कर दिया गया है। तो यहाँ पर हॉर्स के लिए इट सेल्फ लगता है, हॉर्स के लिए इट सेल्फ लगाएंगे जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आता है। The horse fell and hurt itself हो जाएगा, गिरा और अपने आप में ही वो, उम, चोटिल हो गया। अगला क्वेश्चन है मानवी Is dash eldest girl in the village. अब देखिए यहाँ पर आपने डिग्री पढ़ा होगा, पॉजिटिव डिग्री, कंपेरेटिव डिग्री और सुपरलेटिव डिग्री। तब जहाँ पर ई एस टी लगा होता है, ओल्डेस्ट, लॉन्गेस्ट, स्मॉलेस्ट, इस तरह का जब लगता है वर्ड तो वहाँ पर हमेशा द का यूज़ करते हैं, ये ध्यान रखना होता है। तो यहाँ पर मानवी इज़ द, यहाँ द यूज़ करेंगे, eldest girl in the village. तो यहाँ पर इस तरह के क्वेश्चन में हम हमेशा द लगाते हैं। और अगर ई आर करके होता है, सीनियर, जूनियर, इस तरह का, तो वो कम, कंपेरेटिव डिग्री हो जाती है, तो उसके लिए हम अलग यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर ये ध्यान रखना है, यहाँ सुपरलेटिव डिग्री है, सुपरलेटिव डिग्री में हमेशा द का यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन है दिस इज, अब यहाँ देखिए ओल्डेस्ट आ गया, ई एस टी आ गया, यानी सुपरलेटिव डिग्री है, तो यहाँ पर भी हम द का यूज़ करेंगे। तो this is the oldest temple in this village, ये ध्यान रखना है। अगला है मानवी रीच्ड हियर। अब देखिए यहाँ टाइम दिया हुआ है, तो इसके लिए हम ऐसा नहीं करेंगे इन, इन दिस मॉर्निंग नहीं होता है, किसी समय के अंदर नहीं जाते हैं, बल्कि दिस मॉर्निंग सीधा सा क्वेश्चन आता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, Manvi reached here this morning, सीधा सा क्वेश्चन है, सीधा सा, एट होगा नहीं, इन होता नहीं, तो यहाँ पर दिस होगा, सीधा सा बात है। अगला है ही विल गो दियर, तो यहाँ पर भी आपको ध्यान रखना ऑन, एट, इन, इस तरह का वर्ड नहीं लगाया जाता है। यहाँ पर देखिए ऑन टुमारो, ऑन टुमारो ये गलत हो जाएगा, इन टुमारो ये भी गलत हो जाता है, सीधा सा क्वेश्चन होता है, तो यहाँ पर लगा देंगे he will go there tomorrow. तो इस तरह से सवाल आपको करने को दिया जाता है और छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान रखा जाता है और उन्हीं की वजह से आप सवाल का ग-, गलत आंसर लगा के आ जाते हैं और उसी चीज़ को हम यहाँ सीखने की कोशिश करते हैं। Manvi tried to solve the sum, तो यहाँ पर देखते हैं अब इसके आगे ऑन केयरफुली यहाँ पर गलत हो जाएगा, ऑन नहीं होता, विद केयरफुली ये भी नहीं होता है। इस तरह का यहाँ पर कोई प्रीपोजिशन का यूज नहीं करेंगे, सीधा सा इसका आंसर होगा केयरफुली। तो ये हो जाएगा Manvi try to solve the sum carefully. इसी तरह से क्वेश्चन आपको सॉल्व करने को दिया जाता है और छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान में रख करके हम सॉल्व करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए GS Gyan Tube Channel से जुड़ने के लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।